भारत के सवपरशिद उद्योगपती रोवर्ट बाडरा हमारे साथ मौजूद है सर आज सुभे काफी बड़ी च्छती देखनों को मिली देश के परदान मंत्री नरेंद्र मोधी की जो माता जी है उनका ध्यानत हो गया सर लगातार गांधी परिवार की बात करें वो भी सोख बद कर रहे हैं आप किस तरीके से देखते हैं सर इस गर्वे की प्रदान मंत्री के प्रती मेरा गहरा शोख गहरा संबेदना और उनके माँ श्री मती हरी हरी हिरा बेन के परिवार के लिए निधन पर मेरा गहरा शोख है मैं प्रधान मंत्री के भावनाओं को समझता हूँ मैंने अक्सर उन्हें देखा है कि वो अपने मां के दर्शन करते थे और मतलब उनसे हमेशा उनको एक किसम की सुरक्षा मिरती थी और खुश होते थे कि वो जिस तरीके से उनके साथ समय बिताते थे खिलाना उनको खाना खिलाना और उनकी देखवाली करना और मुझे इसका महसूस इसलिए है क्योंकि मैं भी अपने मां के साथ उतना ही समय बिताता हूँ और मुझे पता है कि चाहे जो भी उमर हो एक बेटे को अपने मां से कितनी सुरक्षा और मतलब की स्ट्रेंग्ट मिलती है और मैं जरूर अपसोपस करता हूँ उनको प्रदान मंत्री जी के लिए उनके परिवार के लिए कि ये बहुती मुश्किल समय है उनके लिए और वो जल्दी ही इससे अपनी स्ट्रेंग्ट बढ़ाएं और पूरा देश उनके साथ है और पूरा देश समझता है कि जो मां का लॉस होता है वो बहुत बड़ी चीज़ है सर जैसा कि आपने जिकर किया कि मदर का जाना बहुत बड़ी च्छती है मम्मी का जाना पियम मोदी जब ये गुजरा जाते थे अपनी ममी से मिलते थे उनके हाथ का खाना भी खाते थे जिस तरीके से आप जिकर भी कर रहे हैं सर तो ये किस तरीके से थे मैं वही कह रहा हूँ कि मुझे जरूर इसका अंदाजा है क्योंकि मैं भी अपने माँ के साथ जितना समय मिलता है मैं उनके साथ बैठता हूँ जब हमारे परिवार में काफी लोगों की नितन हुई मेरे सिस्टर की, मेरे ब्रदर की, मेरे फादर की तो पहले मुझे उनका पूरा होसला बढ़ाना था और उनका ख्यार रखना था पर ज़्यादातर मैं बोलूँगा चाए जो भी उमर है चाए प्रदान मंतरी की उनके माँ के साथ या मेरे मदर के साथ है कि हमें हमेशा सबसे ज़्यादा सुरक्षित अपने माँ के साथ ही महस होता है और उनकी जो ब्लेसिंग्स होती हैं वो बहुत जरूरी है और हां मैंने देखा उनका रिलेशनशिप प्रदान मंतरी जी का उनके माँ के साथ बहुत ही बहुत ही अच्छा था और स्ट्रॉंग था और मैं यही कहूंगा कि बहुत ही मुझे लग रहा है कि उनको और इस दुखी समय में मैं उनके साथ हूँ। जब मैं देखता हूँ कि एक बढ़ता हुआ खिलाडी कि ऐसे हाथसा में वो मतलब की उनका आगे करियर में इशू हो सकता है और इतना जारा उनका फ्यूचर है और वो के रिस्क ले रहे हैं या जिस तरीके का अभी मौसम है कि फोग वगरा होता है आगे मनलब डिस्टिंस द गया है अब उनके फ्यूचर के लिए उनको और फिजियो थेरपी और मैं कोशिश मैं यही भगवान से प्रातना करता हूं कि वो ठीक रहें और मनलब की जल्दी ही खेल मैदान में दुबारा दिखें और मेरा यही है सब लोगों को कि थोड़ा सोच समझ के चलाएं रोड प पूरे अपने उसूल से चलाएं और धंग से चलाएं और कोई भी मुकाम इतनी जल्दी नहीं पहुंच पाएगा जिसमें आपको अपने लाइफ को रिस्क करना पड़े तो मैं यही बोलूँगा कि शांति पूर्वग मनलब अपना चलाएं और धंग से चलाएं और अपने हेल्थ और अपनी सेफ्टी का ध्यान दे